नमस्कार दोस्तों, jitesh ki baate channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं shelcal xt टैबलेट के बारे में। दोस्तों, इससे पहले मैंने shelcal 500 टैबलेट के बारे में वीडियो बनाई हुई थी और ये shelcal xt टैबलेट है। देखिए, shelcal 500 टैबलेट के अंदर आपको कैल्शियम और विटामिन डी थ्री देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों, ये जो shelcal XT टैबलेट है, इसमें आपको कैल्शियम और विटामिन डी थ्री तो देखने को मिलता ही है, साथ ही इसके अलावा इसमें और भी कुछ चीजें हैं वो ऐड की गई हैं जिनके काफी सारे फायदे हैं, जिनके बारे में आगे मैं आपसे बात करूंगा। तो इसके फायदे, कैसे आपको इसे यूज करना है, साइड इफेक्ट, इसका उपयोग किन कंडीशन में किया जा सकता है और इसे लेने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इसीलिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। देखिए दोस्तों, ये जो shelcal XT टैबलेट है इसे टोरेंट फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाया गया है। और अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका प्राइस तीन सौ बारह रुपये बारह पैसे है, जो एक स्ट्रिप का प्राइस है, जिसमें आपको पंद्रह टैबलेट है वो देखने को मिलती हैं, जैसा कि आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले है इसमें कैल्शियम, जो कि पाँच सौ एम जी है। अब देखिए कैल्शियम का काम क्या होता है। ये हमारे हड्डियों और दांतों की मजबूती के लिए, यानी हड्डियों और दांतों को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमारी बॉडी में बहुत ही अहम रोल निभाते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर हम अपने शरीर की बात करें तो जो कैल्शियम होता है वो निन्यानवे परसेंट जो है हमारी हड्डियों और दांतों में होता है और बाकी का एक परसेंट जो है वो हमारी पूरी बॉडी में होता है। तो हड्डियां और दांत दोनों में कैल्शियम का होना बहुत ही जरूरी होता है। देखिए, अगर कैल्शियम नहीं होगा तो आपके दांत भी और हड्डियां भी जो है वो कमजोर हो जाएंगी। तो इसीलिए दांतों और हड्डियों के लिए बहुत ही जरूरी होता है कैल्शियम। इसके अलावा हमारी नसों, ब्लड, मांसपेशियों और दिल की कमजोरी दूर करने के लिए भी कैल्शियम बहुत जरूरी होता है। देखिए, इसके अलावा अगर आपको ऑस्टियोपोरोसिस है, जिसमें कि हड्डियां काफी कमजोर यानी वीक हो जाती हैं, तो उस कंडीशन में भी आप इसे ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, ऑस्टियोपोरोसिस में हड्डियां काफी कमजोर यानी वीक हो जाती हैं, थोड़ी सी ही चोट लगने पर भी हड्डियां टूट जाती हैं यानी फ्रैक्चर हो सकती हैं। या फिर ऑस्टियोमलेशिया है, इसमें क्या होता है, इसमें आपकी हड्डियां जो हैं सॉफ्ट हो जाती हैं, मुलायम हो जाती हैं, जिसके कारण हड्डियों के मुड़ने वो टूटने का डर रहता है। तो इसीलिए कैल्शियम का होना बहुत जरूरी होता है। तो calcium 500 आपको इसमें देखने को मिलता है। दोस्तों, इसके अलावा आपको इसमें विटामिन डी थ्री मिलता है, जो कि दो हज़ार आयु है, यानी आयु का मतलब है इंटरनेशनल यूनिट। दोस्तों देखिए, कैल्शियम के साथ विटामिन डी थ्री का होना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि विटामिन डी शरीर के अंदर कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है, यानी एब्जॉर्ब करता है। तो यानी कि अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है और आप कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए अकेले कैल्शियम ही ले रहे हो तो देखिए वो एब्जॉर्ब नहीं होगा, वो किसी काम का नहीं होगा, वो कैल्शियम आपका निकल जाएगा।
तो इसीलिए कैल्शियम के साथ विटामिन डी का होना भी जरूरी होता है, जो कि कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने का काम करती है। और देखिए ये आपकी बोन की ग्रोथ के लिए और डेवलपमेंट के लिए भी बेनिफिशियल होता है विटामिन डी थ्री। दोस्तों इसके अलावा इसके अगले इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो वह है mecobalamin, जिसे आप विटामिन b12 भी कह सकते हैं, जो कि 1500 mcg रहता है। देखिए दोस्तों विटामिन b12 दिमाग और नर्वस सिस्टम के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। ये ब्रेन के फंक्शन के लिए भी काफी अच्छा होता है। देखिए खून में मौजूद रेड ब्लड सेल्स बनाने के लिए भी विटामिन b12 आवश्यक होता है। इसके अलावा एनीमिया यानी खून की कमी, हाथ पैरों में सुन्नपन और झुनझुनी या फिर आपकी नसों में कमजोरी है तो उस कंडीशन में विटामिन b12 काफी अच्छा होता है। इसके अलावा इसमें एल मिथाइल फोलेट कैल्शियम है जो कि वन एम जी है और ये भी जो है हड्डियों को मजबूत करने और एनीमिया से बचाता है। इसके अलावा इसमें पायरिडॉक्सल फोस्फेट है जिसे आप विटामिन b6 भी बोल सकते हैं, जो कि 20 एम जी में है और ये भी आपके ब्रेन और नर्वस सिस्टम के लिए अच्छा होता है। दोस्तों देखिए विटामिन b12 और विटामिन b6 आपकी नसों को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होते हैं। तो दोस्तों इसके अंदर जो ये इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं इनके क्या फायदे हैं आपको काफी कुछ समझ में आया होगा। यानी कि shelcal xt टैबलेट के क्या फायदे हैं इसके बारे में आप जान चुके होंगे, ऐसी मेरी आशा है। दोस्तों अगर बात करें इसके डोज की तो इसकी आपको एक दिन में एक टैबलेट लेने की सलाह वो दी जा सकती है और इसे आप कुछ भी खाना खाने के बाद दूध के साथ या फिर पानी के साथ ले सकते हैं। दोस्तों इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन देखिए यहाँ मैं आपसे कहना चाहूंगा कि इसे लेने से पहले आप डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें, क्योंकि डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है और कब तक इसे लेना चाहिए। इस बारे में आप डॉक्टर से जरूर सलाह लें। दोस्तों अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो देखिए इसका आपको ओवरडोज नहीं करना है, या फिर अगर आपके किडनी में कोई प्रॉब्लम है, किडनी में स्टोन है, तो भी इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको काफी कुछ समझ में आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.